हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? Anzle Reasarch Center की सच्चाई की दुनिया में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे चाइना के Three Gorges Dam के बारे में। यह dam दुनिया का सबसे बड़ा हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट है। आइए देखते हैं इसकी एक अनोखी कहानी। यह बाँध जिंसा नदी पर है, जो यांगती नदी एशिया की सबसे लंबी नदी की एक सहायक नदी मानी जाती है। दुनिया की तीसरी सबसे लंबी नदी है। इस नदी की लंबाई लगभग 6000 किलोमीटर है। दरअसल दुनिया का सबसे बड़ा बाँध चीन में है, जिसका नाम Three Gorges Dam है। यह dam हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर के लिए प्रख्यात है। International water power and dam construction के मुताबिक 2.3 किलोमीटर लंबा, 115 मीटर चौड़ा और एक सौ पचासी मीटर ऊंचा यह बाँध दुनिया का सबसे बड़ा हाइड्रो पावर बाँध है। यह चीन के हुबेई प्रांत में स्थित है। नासा के अनुसार पाँच ट्रिलियन गैलन यानी कि 19 बिलियन क्यूबिक मीटर से भी अधिक पानी वापस पकड़ सकता है। थ्री गॉर्जेस बाँध के पूरा होने से पहले वेनेजुएला में गुरी बाँध ने विश्व का सबसे बड़ा बाँध होने का खिताब अपने नाम में किया हुआ था। Hydropower Gravity dam की बिजली उत्पादन करने की क्षमता बाईस हज़ार पाँच सौ मेगावाट की है, जो कि पाँच लाख लोगों की एक वर्ष की बिजली की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए पर्याप्त मात्रा में है। इस dam का वॉल्यूम 27.2 मिलियन क्यूबिक मीटर है और इसकी स्पिलवे कैपेसिटी एक लाख सोलह हज़ार क्यूबिक मीटर पर सेकेंड है और इस dam की कैपेसिटी 39.3 क्यूबिक किलोमीटर है और इसकी कंस्ट्रक्शन कॉस्ट इकतीस पॉइंट सात सौ पैंसठ यूएस बिलियन डॉलर है, जिसकी अगर हम रुपये में बात करें तो यह ढाई लाख करोड़ के बराबर होता है। इस dam को बनाने के मुख्य तीन कारण थे। पहला, हाइड्रो पावर इलेक्ट्रिक पैदा करना, दूसरा फ्लड कंट्रोल और तीसरा टूरिज़्म। इस प्रोजेक्ट को बनाने में कुल 18 साल का समय लगा था, यानी कि यह उन्नीस सौ चौरानवे में शुरू किया गया था और 2006 में पूरा हुआ था। इस dam का अपस्ट्रीम यानी कि जो पीछे वाटर स्टोरेज एरिया है वो लगभग 600 किलोमीटर लंबा है। इस बाँध के बनने से बिजली बनाने में प्रयोग होने वाली 31 मिलियन टन कोयले की बचत होगी, जिससे ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन में कमी होगी।
इस बाँध में इकट्ठा किया गया 42 बिलियन टन पानी 175 मीटर की ऊंचाई तक भरा हुआ है। पानी के इतने भारी जलाशय की वजह से पृथ्वी का जड़त्व बल प्रभावित हो गया है। इसकी वजह से पृथ्वी की घूमने की गति कुछ धीमी हो गई है। पृथ्वी की गति धीमी होने के कारण पृथ्वी के दिन रात के समय के अंतराल में 0.06 माइक्रोसेकेंड की गति में वृद्धि हो गई है। मतलब कि अब दिन थोड़ा लंबा हो गया है। Three Gorges Dam बनने की वजह से उत्तरी और दक्षिणी ध्रुव अपनी जगह से दो दो सेंटीमीटर खिसक गए हैं। इसके अलावा ध्रुवों पर पृथ्वी थोड़ा सा चपटा भी दिखने लगी है। इस dam को बनाने के लिए तेरह शहर 140 कस्बे और 1600 से अधिक गाँव इसके जलाशय में समा गए, जिसकी वजह से 13 लाख लोगों को दूसरी जगह शिफ्ट किया गया। यह dam अमेरिका के हूवर dam से 11 गुना ज़्यादा बिजली उत्पन्न करता है। चीन के इस dam से निकले 45 बिलियन क्यूबिक मीटर पानी को छोटे बांधों, पंपिंग स्टेशन, नहरों और छोटी नदियों की मदद से 1600 किलोमीटर तक के अपस्ट्रीम में पहुँचाया जाएगा। भारत के लिए यह dam बनने से चिंता का विषय बन गया है, क्योंकि भारत को आशंका है कि इसके कारण ब्रह्मपुत्र नदी का जलस्तर काफ़ी नीचे आ जाएगा और उसमें खारापन भी आ जाएगा। सोचिए दोस्तों, चाइना ने यह एक बड़ा dam बनाने से पूरी धरती की गति में परिवर्तन कर दिया है, जिससे कि अब हमारा दिन थोड़ा और लंबा होने लगेगा। दोस्तों, ऐसी रोचक जानकारियों को जानने के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। दोस्तों, आपको अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो उसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।